සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
कल एक बहुत बढ़िया सी घटना घटी हमारे जूम मीटिंग में, डेली जूम मीटिंग में, कि दो महीने से जुड़ने वाले हमारे साथी जो असिस्टेंट प्रोफेसर, जो electrical engineer, degree holder engineer, और भी कुछ आगे बता रहे थे, डिग्री उनके पास बड़ी थी, आज भी शायद जुड़े हों जेपी सिंह जी, और उन्होंने बड़ी ईमानदारी से ये स्वीकार किया कि उनको दो महीने से कंसेप्ट का उद्देश्य पता नहीं चला। और उन्होंने बड़े बेबाकी तरीके से पूछा कि आप बताइए कि मैं दो महीने से जुड़ा हुआ हूं, इसका उद्देश्य क्या है। उन्होंने पूछा, उन्होंने ईमानदारी दिखाई, उनकी सज्जनता, उनकी महानता है कि समझ में नहीं आया तो पूछा, क्योंकि उन्होंने तो जल्दी पूछ लिया। 2013 से हम 250 प्रोफेसर डॉक्टरों की एक meeting hotel park five star में ली गाजियाबाद में, उसके फोटो हैं, वीडियो है हमारे पास में। और वहां मीटिंग में मैं जो मेन थे वो डॉक्टर राजकुमार थे जो उनको असेंबल कर रहे थे, और सेकंड लीड में मैं था, क्योंकि मैं प्रोफेसर नहीं हूँ, डॉक्टर नहीं हूँ, डॉक्टर प्रोफेसर की मीटिंग थी। कंसेप्ट वहां भी बताए, वहां भी बात हुई। इसके अलावा जो टॉप मोस्ट दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो डॉक्टर्स हैं उनसे मेरी लगातार बात होती रहती है, जो प्रोफेसर हैं, जो डॉक्टर हैं, जो पीएचडी होल्डर हैं, जो पीएचडी कराते हैं, उनसे मिलना जुलना भी होता है। और भी जो कई लोग हैं जो भाषण करते हैं, जिनको लोग बुलाते हैं, जिनको मान सम्मान देते हैं, उनसे बात हुई, उनको कंसेप्ट समझ में नहीं आया। और यहाँ एक दो प्रोफेसर आए भी, आके रुके भी और चले गए, उनको कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया। और जो बड़े-बड़े अफसर जो यहाँ आए और जो बड़े-बड़े लीडर आए वो भी चले गए, उनको भी कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया। इसलिए जेपी सिंह भाई का इस बात में धन्यवाद है कि वो दो महीने तक लगातार रुके रहे और उन्होंने पूछा कि कॉन्सेप्ट क्या है। और कॉन्सेप्ट के बारे में हम कहते हैं कि कॉन्सेप्ट इतना सरल है कि चींटी भी जानती है, और इतना मुश्किल भी है कि हमारा बुद्धिजीवी नहीं जानता और हमारा नेता नहीं जानता और हमारा जो अगुआ है और जो हमारी ठेकेदारी करता है और जो हमारे लिए मंत्री बनता है, जो पी जो एमपी बनता है, जो एमएलए बनता है, उसे कॉन्सेप्ट का पता नहीं है। और जो उनतीस लाख संगठन चला रहे हैं और चार लाख एक्टिवेट हैं और जो धड़ाधड़ भाषण पर भाषण दे रहे हैं और जिन्होंने कुर्ते पजामे भाषण देने वाले स्पेशल ड्रेस सिलवा रखी है, स्पेशल ड्रेस होती है ना, जैसे कैदियों की स्पेशल ड्रेस होती है, पुलिस वालों की होती है, नर्सों की होती है, ऐसी भाषण देने वालों की स्पेशल ड्रेस होती है। और पहचान बता देता हूं आपको, गोल तो उनका गला होगा, उनकी कमीज हो या कुर्ता हो उसका गोल गला होगा। वो कोने वाले कुर्ते के वो नहीं पहनते, क्या बोलते कपड़े, और उनके बाल थोड़े चिपके हुए होते हैं और स्टाइल उनकी थोड़ी सी अलग तरह की होती है और अलग रहते हैं थोड़े समाज से। तो उनको नहीं समझ में आया। समझा रहे हैं, लगातार बता रहे हैं। और आपने ध्यान दिया होगा कि यहाँ डॉक्टर्स का, पीएचडी का या जो प्रोफेसर है या जो बड़े अफसर है, उनका संग नहीं बन पा रहा है। और उम्मीद मत करना कि वो बनेगा भी, क्योंकि भाई उन्हें समझाए कौन? बड़ी दिक्कत है, उन्हें समझ में नहीं आता आठ आठ साल में दस दस साल में भी, और बीस साल में भी समझ में नहीं आएगा, तीस साल में भी, क्योंकि वो ये कहते हैं, हम समझाएँगे, तुम समझो। और अगर दो प्रोफेसर को आप एक ही एक ही बात के लिए समझाना शुरू कर दो, और एक प्रोफेसर ये कह दे माइक में पहले आके कि संगठन में शक्ति है तो दूसरा प्रोफेसर ये प्रूव कर जाएगा कि संगठन में शक्ति नहीं है। इसको ध्यान रखना, और नहीं तो इसको अजमा लेना, क्योंकि उनको अपने आप को प्रूव करना है। उनको समाज से कोई लेना नहीं है, उनको सही बात से या महापुरुषों की बात का तो वो इसलिए इस्तेमाल करते हैं क्योंकि बाबा साहब सबके बाप हैं, और बाबा साहब का अगर नाम नहीं लेगा तो कोई सुनेगा नहीं, और अगर बुद्ध का नाम नहीं लेगा तो कोई बात मानेगा नहीं, इसलिए मजबूरी में नाम लेते हैं उनके तो वो, क्योंकि अगर उनके नाम नहीं लेंगे तो कहेंगे कि भैया हम तेरी सुनते नहीं, हम तो बाबा साहब के अनुयायी तेरे हैं नहीं, तो मजबूरी में लेना पड़ता है।
ह्याला बघायचं ठीक आहे.
तो वो जो जेपी जी भाई आए थे वो बड़े ईमानदार हैं, अच्छे हैं, दो महीने में लगातार यहाँ रहे तो ज़ाहिर सी बात है कि उन्होंने बहुत कुछ समझा है, कुछ उनका डाउट रह रह गया होगा तो आज उसको चौथी क्लास, बस चौथी क्लास वाला आज जो कंसेप्ट है वो बताएँगे, पांचवी क्लास में नहीं जाएँगे। यानी जो पहली से लेके और चौथी क्लास तक का बच्चा होता है वो कंसेप्ट कैसे बताता है उसे बात करेंगे। तो आप इस बात की प्रैक्टिस करें कि जो चौथी क्लास का जो बच्चा होता है वो कंसेप्ट को कैसे ले लेता है। तो अगर आप ये बात देख लेंगे अच्छी तरह से तो समझ में आ जाएगा कि जब बच्चा माँ के पेट में होता है और माँ जब वैसे ही अपने पेट पे हाथ फिराती है तो बच्चा हरकतें करना बंद कर देता है। माँ जब गाना गाती है तो बच्चा सो जाता है पेट के अंदर। यानी बच्चा माँ के संग पैदा होने से पहले ही चिपक जाता है। इस संग सबको याद रखना, संग अंग्रेज़ी में विद कहते हैं, संग, साथी, संग, संगी। तो संग रहता है तो उसको सुरक्षा मिलती है। जब बच्चा पैदा होता है तो उसकी माँ के अलावा अगर वो किसी की गोद में भी जाता है तो रोना शुरू कर देता है, मगर जैसे ही माँ की गोद से आता है तो उसकी खुशबू पहचान लेता है। साइंटिफिक प्रूफ है कि माँ की स्मेल और माँ की तरंगें पहचान लेता है तो चुप हो जाता है। उसको कमरे में छोड़ जाओ कहीं अकेले तो रोना शुरू कर देता है, और जैसे ही वो माँ की आवाज़ सुनता है, आई रे, क्या हुआ रे, इतनी आवाज़ सुनते ही दूसरे कमरे से माँ उसका दूध बना रही है, बस इतनी आवाज़ सुनते ही उसको सुरक्षा मिल जाती है कि मेरी सुरक्षा करने वाला मेरा संगी, मेरा साथी, उसको पता नहीं है कि ये माँ है। माँ तो उसे बाद में सिखाया जाता है कि ये माँ है, वो तो संगी और साथी समझता है कि संगी साथी मेरा है, कोई संग है मेरे, तो आवाज़ पहचान लेता है, क्योंकि माँ के पेट में आवाज़ सुनता है तो पहचान लेता है कि हाँ ये वही आवाज़ है जो मुझे लोरी सुनाती है, जो थपथपाती है, जो मेरे साथ रहती है। तो उसको सिक्योरिटी मिलती है, उसको सुरक्षा मिलती है।
भोजन के लिए नहीं रोता, क्योंकि जब कमरे में जाता है, रोता है और माँ खाली उसको उठा के गले से लगा ले तो चुप हो जाता है। भोजन मिले या ना मिले वो बात की बात है, मगर सुरक्षा पहले मिल गई तो उसको तसल्ली हो गई, उसका उद्देश्य पूरा हो गया कि मैं सुरक्षित हूँ, मैं जीवित रहूँगा, मैं आगे बढ़ूँगा। ये बात उस बच्चे को समझ में आती है जिसकी आँखें नहीं खुलती, जो पेट के अंदर होता है। ये बात पीएचडी होल्डर को समझ में नहीं आती, ये बुद्धिजीवी को समझ नहीं आती। इसलिए जब भी यहाँ ये दो सौ छियासी लोग हैं, जब कैड जब समझाओ कंसेप्ट को तो यहाँ से स्टार्ट करना, तो समझ में आएगा कि ये जो कंसेप्ट है कितना गहरा कंसेप्ट है। वो जो छोटी छोटी कीड़ी और छोटी छोटी चींटी जो होती है जिसको आंट बोलते हैं, वो अकेले अपना घर नहीं बना सकती, मगर हजारों लाखों चींटियाँ मिलकर जमीन के अंदर छोटी छोटी सुरंगें बनाती हैं। और जब साइंटिस्ट उन सुरंगों को देखते हैं तो उनको ताज्जुब होता है कि कितनी बाढ़ आ जाए, पूरा पानी भर जाए ऊपर तक, उनके घर में पानी नहीं जाता, क्योंकि वो इस तरह से बनाती हैं कि अगर पानी भरे तो पानी एक लेवल तक रहे, उसके बाद में फिर हवा भर जाती है उसके अंदर और वो सारी सारी जीवित रहती हैं और वो पूरा एक स्ट्रक्चर बनाती हैं जो एक दूसरे से जुड़ा हुआ होता है। यानी वो जुड़ना और जोड़ना जानती है कि इमरजेंसी में अगर कहीं किसी को कोई खाना कहीं रखा हो, कोई खाना वो कलेक्ट करती है तो कैसे एक दूसरे के पास पहुंचेंगी, तो वो सारा इंतजाम रखती है, क्योंकि वो जुड़ना और जोड़ना जानती है। इसलिए उनकी संख्या इतनी है कि अगर उनका उनका वजन कर लिया जाए तो उनका वजन लाखों टन में बैठेगा पूरी अर्थ पे, इतना उनका वजन है, क्योंकि वो जिंदा रहना, जुड़ना जोड़ना जानती है। तो जो छोटी सी जो चीज है जिसको मधुमक्खी बोलते हैं, वो कितनी मेहनत करती है। अकेले मेहनत करेगी तो शहद का मीठा छत्ता नहीं बना सकती, अपने बच्चों के लिए मोम का घर नहीं बना सकती। अकेली अकेली जो मधुमक्खियां कैसे बनाएंगी? मगर वो लाखों जो मधुमक्खियां हैं वो जंगल में मेहनत करती हैं लगातार, और वो दसियों किलो मोम और दसियों किलो शहद इकट्ठा कर देती हैं जगह जगह पेड़ों पे, और जिसको हम लोग तोड़ लाते हैं। वो फिर भी कुछ नहीं कहती जब तक उनको छेड़ो ना। अगर उनको छेड़ोगे, उनको मारोगे, उनकी सुरक्षा में दिक्कत आएगी तो वो काटेंगी, तो जान भी ले लेंगी। तो ना तो उन्होंने पीएचडी की है चींटियों ने, ना वो किसी यूनिवर्सिटी में गई हैं, ना उन्हें कोई पढ़ाने आया, ना उन्होंने बाबा साहब के वॉल्यूम पढ़े हैं, ना उन्होंने बुद्धि की क्लास ली है। उन्होंने तो प्रकृति की क्लास ली है, नेचर की क्लास ली है। ये नेचर की और कुदरत की और प्रकृति की और भक्ति की क्लास ही बुद्ध ने ली थी। और यही क्लास बुद्ध से पहले जिन्होंने साथ रहना सिखाया उन्होंने ली। और उन्होंने क्या ली, वो तो उनके तो जब तक वो बंदर से बनमानुष से आदमी बने तब से साथ चल रहा है। बंदर आज भी झुंड में रहते हैं। बंदरों से सीखना चाहिए ना तो वो किसी यूनिवर्सिटी में गए, ना पीएचडी की उन्होंने, ना कोई किताब पढ़ी, और आदमी तो बाद में बने, बंदर पहले बने, तो उनको झुंड में रहना आता है और वो अपने बच्चों को चिपटा के रखते हैं, उनको जोड़ के रखते हैं अपने से, इसलिए अपने बच्चों को दूर नहीं करते। कोई भी बंदरिया अपने बच्चे को दूर नहीं रखती, उसे पता है जब तक बच्चा साथ रहेगा, और बच्चा भी झट भाग के चिपक जाता है जैसी माँ उसकी जाती है, उसे पता है सुरक्षा माँ के साथ है, तो संग रहता है उसके, तो साथ रहता है उसके, तो उसके जुड़ा हुआ रहता है, इसलिए जिंदा रहता है, इसलिए वो बढ़ते हैं।
तो प्रकृति में सारी चीज़ें धीरे धीरे करके ध्यान से देखें, पढ़ने की ज़रूरत नहीं है तो पता चलता है कि हर एक जानवर जितने बचे हैं पृथ्वी पे, वो सब झुंड में रहते हैं। सारे जानवर, चाहे वो मारने वाले हैं, चाहे वो मरने वाले हैं, चाहे वो शिकार होने वाले हैं, शिकार करने वाले हैं, सब रहते हैं। तो देखेंगे कि पानी के अंदर भी सब साथ रहते हैं तो पानी के अंदर अलग अलग कीड़े सारे अलग अलग झुंडों में रहते हैं। भाई झुंड में रहते हैं, अगर अलग अलग रहेंगे तो शिकार हो जाएँगे तो झुंड में बच जाते हैं और जब वो झुंड में हमला करते हैं तो जो उनका शिकार करने आता है उसको मार गिराते भी हैं। तो जानवर सारे इकट्ठे रहते हैं। तो क्या पक्षी जो है वो भी झुंड में रहते हैं? तो पक्षियों के समूह के समूह झुंड में रहते हैं। अभी जो ठंड का माहौल चल रहा है तो साइबेरिया से यहाँ दिल्ली के अंदर जो झील में आते हैं पक्षी, इस समय आए हुए हैं सारे सारे, वो वहाँ से झुंडों में चलते हैं और बिना खाए, बिना पिए रूस से लेके और दिल्ली तक की यात्रा करते हैं और फिर वापसी करते हैं और यहाँ झुंडों में रहते हैं सबके सब। इसलिए बचते हैं, इसलिए इतनी लंबी लंबी यात्राएँ भी वो जीत जाते हैं। जुड़ेंगे तो यात्राएँ जीत जाएँगे, जुड़ेंगे तो ज़िंदगी से जीत जाएँगे। ये छोटा सा फलसफा, छोटी सी बात है जो कण कण में विद्यमान है, कण कण में। कण कण जुड़ता है तो पहाड़ बन जाता है जिसको हिमालय बोलते हैं। और वो हिमालय इतना भारी पड़ जाता है कि अच्छे अच्छे के लिए वो मुसीबत के पहाड़ कहलाए जाते हैं। कितना मुसीबत का पहाड़ है और कण कण जुड़ जुड़ के बना हुआ है वो। अगर देखेंगे तो सारे पेड़ जितने भी हैं वो झुंड में रहते हैं तो बच जाते हैं तो झाड़ियाँ भी झुंड में रहती हैं तो बच जाती हैं। कितनी कमाल की बात है। झाड़ी झुंड तो फिर भी कह सकते हैं कि वो अचेतन जीव हैं, उनमें एक जीवन चलता है, एक स्ट्रक्चर चलता है, चेतना नहीं है, बिना चेतना के हैं। मगर हवा का क्या? हवा में तो चेतना नहीं है। मगर हवा भी जब इकट्ठी होती है तो बवंडर बन जाती है और अच्छे अच्छे पेड़ों को उठा के ले जाती है और अच्छी अच्छी झोंपड़ियों को और अच्छे अच्छे कार को और भैंसों, गायों को हवा में उड़ाते हुए खूब वीडियो आती है। ऐसा बवंडर बनता है, ऐसा टाइकून बनता है। तो हवा को देखें तो आग को देखें कि आग जब तक थोड़ी बहुत होती है तब तक कोई नुकसान नहीं, और जब आग फैल जाती है तो जंगल के जंगल जला देती है, जंगल के जंगल जला देती है, घर के घर जला देती है, मोहल्ले के मोहल्ले जला देती है, क्योंकि इकट्ठी हो गई, अलग नहीं है। तो पानी नदियों में बहता रहता है तो थोड़ा सा पानी रहता है तो नाव नहीं बहती उसमें छोटी सी, और वही पानी जब इकट्ठा हो जाता है तो समुद्र बन जाता है, तो बड़े बड़े जहाजों को डुबो देता है, और कहीं उसमें सुनामी आ जाए तो शहर के शहर उड़ा देता है। ये प्रकृति की निर्जीव चीज़ें भी ताकतवर हो जाती हैं। तो किसी को समझ में नहीं आए अगर इनसे तो उसको समझाओ कि भाई जुड़ने और जोड़ने का सिद्धांत हमने नहीं बनाया, बाबा साहब ने नहीं बनाया, बुद्ध ने नहीं बनाया, महापुरुषों ने नहीं बनाया। उन्होंने तो कैसे हमको जुड़ना है, क्योंकि हम भटक गए, हम अलग अलग हो गए, हमको अलग अलग कर दिया, हमको कैसे जुड़ना है ये तरकीबें बताई है उन्होंने, हमको याद दिलाया है। जुड़ने और जोड़ने का काम तो हमारे खून में है।
तो हमारी पहली जो उद्देश्य हमारा पूरा होता है, कहते जी उद्देश्य क्या है? अरे भैया, जिसको उद्देश्य दिखाई नहीं देता तो वो ये देख ले कि शहर छोड़ के जंगल में जाकर रह के देख लेना। अगर उद्देश्य समझ में नहीं आता कि साथ रहने का, संग रहने का, इकट्ठे रहने का क्या उद्देश्य होता है तो आज ही अपने घर मकान का जो कॉलोनी फ्लैट है, किसी बुद्धिजीवी का, किसी जानकार का तो उसको छोड़ दे और अकेला जंगल में चला जाए और अकेला जंगल में जाकर रात बिताए, कोई खतरा नहीं है वहाँ पर, फिर भी डर लगेगा उसको, सांप ना आ जाए, भालू ना आ जाए, शेर ना आ जाए। हालाँकि सारे शेर और भालुओं को मार के खा चुका है आदमी, पर फिर भी उसे डर रहेगा। तो उसे डर रहेगा कि चोर ना आ जाए, आदमी का आदमी से डर रहेगा, चोर ना आ जाए कहीं, तो रह के दिखा दे अकेला। अगर उसको इकट्ठे होने में इतना ही ऐतराज है, उसको इकट्ठे होने का उद्देश्य समझ में नहीं आता, तो जाए जंगल में अकेला जाके रह जाके दिखाए, नहीं जाते। छोटा बच्चा भी रात के अंधेरे में नहीं जाता, डर लगता है, तो उसको संगी साथी चाहिए। और तो बात छोड़ो, अगर घर की बत्ती अचानक बंद हो जाए, अंधेरा आ जाए तो डर लगने लगता है, अंधेरे से डर लगने लगता है। मगर अगर अंधेरे में आवाज देते, अम्मा आवाज देते, बापू आवाज देते, भाई आवाज देते, बहन आवाज देते, तो हिम्मत आ जाती है कि अकेला नहीं कोई और है। काम में लगते हैं के लोग तो अंधेरे से, तो उनको साथी चाहिए, संगी चाहिए। तो कहीं आने जाने के लिए संगी साथी ढूंढते हैं, कोई संगी मिल जाए, कोई साथी मिल जाए। तो ये जो संगी और साथी शब्द है, ये संग ही से बना हुआ है। संग चाहिए, हर समय चाहिए, काम करते समय चाहिए। इसलिए सारे लोग आज भी झुंडों में रहते हैं, चाहे गाँव में रहें, चाहे वो शहर में रहें, चाहे कबीले में रहें, तो मनुष्य झुंड में रहता हुआ आया है। मगर हमारे बड़े झुंड से हमको अलग कर दिया है और हमें टुकड़ों में करने का एहसास दे दिया है। हमारे आसपास का वातावरण इनसिक्योर है, हम पिट जाते हैं तो हमारे आसपास झुंड नहीं है जो खड़ा हो जाए हमारे साथ, इसलिए हम पिट जाते हैं। अगर हमारे आसपास झुंड हो, हमारे आसपास लोग इकट्ठे हों और हमारे अपने लोग हों, तो कोई पीटेगा ही नहीं, तो उद्देश्य पूरा हो जाता है। लोग इस बात को उद्देश्य समझते हैं जो बुद्धिजीवी हैं कि एट्रोसिटीज होगी तो संगठन चाहिए, एट्रोसिटीज होगी तो उसके लिए संगठन बनाते हैं। इस बात को नहीं सोचते वो कि अगर संघ बना लेंगे तो एट्रोसिटीज होगी नहीं, अगर इकट्ठे हो जाएँगे जानवर तो शेर आएगा ही नहीं। शेर तो अकेले में आता है, क्योंकि शेर इतना दमदार नहीं होता कि झुंड पर हमला कर दे। हाथियों के झुंड पर शेर हमला नहीं करता, मगर अकेला हाथी मिल जाए तो सारे शेरों के झुंड मिलकर हमला कर देते हैं। मौके की तलाश में रहते हैं कि कब झुंड से अलग हो और कब इस पर हमला करें, या कब इसका छोटा बच्चा अलग हो या कोई बीमार बूढ़ा अलग हो, कब हमला करें। वो झुंड में देखते देखते रहते हैं, देखते रहते हैं। जो अफ्रीका की जो वीडियोज आती हैं उसमें बताया जाता है बार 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 कि कैसे झुंड में जानवर चलते हैं, जिराफ चलते हैं और जो जानवर हैं वो चलते हैं, और उनमें जो कोई लंगड़ा या बीमार होता है तो शेरों का झुंड उसके आसपास घूमता रहता है और फिर वो दौड़ाते हैं और जैसे ही वो दौड़ के लंगड़ा या बीमार या बच्चा पीछे रह जाता है उसको दबोच लेते हैं।
ऐसे ही वो हमारे संघ को दौड़ाया उन्होंने, हमारे लोगों को अलग अलग किया, तब हमारा शिकार हुआ है। जब तक हम साथ थे, तब तक हम शिकारी थे। जब हम अलग अलग हो गए तो हम शिकार हो गए। शिकार और शिकारी के बीच में सिर्फ़ इकट्ठे होने का अंतर है। अगर हम इकट्ठे हो जाते हैं तो हमारा नाम शिकारी पड़ जाएगा और अगर हम अलग अलग होते हैं तो हमारा नाम शिकार पड़ जाएगा। तो हमारे जो बुद्धिजीवी और जानकार लोग हैं, वो कहते हैं कि तुम शिकार बन के आओ और हम तुम्हारे लिए महलम पट्टी, एफआईआर कराने का इंतज़ाम, कोर्ट में हम पैरवी, हम तुम्हारे तख्ती और वो लेके, बैनर लेके लड़ेंगे, हम शिकारी से मांग करेंगे कि इसने शिकार क्यों बनाया? क्या बेवकूफ़ी है? भाई तुम शिकारी से मांग करने के लिए तैयार हो और खुद शिकारी बनने को तैयार नहीं हो तो कैसा बुद्धिजीवी है? पर क्या पढ़ के आया? कहाँ पढ़ के आया? चौथी क्लास में पढ़ लेता, कल बताया था। क्या बताया? बहन जी ने बताया, कबूतर सारे के सारे फंस गए, जाल लेके उड़ गए, इकट्ठे थे तो उड़ गए। अरे भाई, इतनी सी बात समझ में नहीं आती है, कहानी पढ़ते रहते हो, पढ़ते रहते हो, पढ़ते रहते हो, क्योंकि तुम्हें आदत पड़ गई है कि हमको पढ़ाना है, मानना नहीं है। इसलिए बाबा साहब की बात नहीं मानी। बाबा साहब ने कहा, ऑर्गेनाइज। तो बाबा साहब कह दिया, कौन बाबा साहब? बस बाबा साहब का नाम लो और अपना काम करो। मनवानी तो हमें अपनी है ना। हर आदमी विचारक बना हुआ है, कह रहा मेरी मानो, पहले मेरी मानो। भाई बाबा साहब का नाम तो मैं इसलिए ले रहा हूँ कि बाबा साहब ने ये कहा ताकि तुम जम जाओ और तुम बैठ जाओ, बात मैं अपनी करूँगा, बात मेरी, मतलब बाबा साहब की नहीं माननी। तो कितनी वक्त सरल शब्दों में कहा, ऑर्गेनाइज हो जाओ। और वो सरल शब्दों को तोड़ ताड़ के उनतीस लाख संगठन टुकड़े बना दिए और बाबा साहब कह दिया, बाबा साहब तुम्हारा सपना पूरा कर दिया हमने, देखो भैया ऑर्गेनाइज कर दिया हमने ऑर्गेनाइज। बाबा साहब होते तो चार छड़ी लेके आते और चारों दिशाओं में खूब मारते उनको। भाई इतनी अकल नहीं है कि ऑर्गेनाइज का मतलब बाबा साहब का तोड़ मोड़ दिया एक ऐसे व्यक्ति का जो दुनिया में, पूरी दुनिया में ग्रेट व्यक्ति जो दुनिया में जाना जाता है, जिसकी दुनिया सलाम करती है, जिसको उगता हुआ सूरज कहती है, उसके ऑर्गेनाइज शब्द के उनतीस लाख टुकड़े करके कहते हैं ऑर्गेनाइज कर दिया। और घमंड कितना कि हम बाबा साहब का काम कर रहे हैं। संतों ने कहा संगत में रहना है, संगति करनी है, साधु संगति में रहो, संगत करो, साथ रहो, संग रहो। और संगत संग, संग, जितने भी महापुरुष थे, जितने भी संगत संगत साधु साधु कहने वाले संत थे, सबके टुकड़े कर दिए। <clears throat> और सब पे गर्व, कोई पीला कपड़ा, कोई नीला कपड़ा, कोई लाल कपड़ा, कोई सर पे मुंडासा, कोई सर पे साफा, कोई पगड़ी, कोई ये, कोई तिलक, कोई कोई तहमद, कोई आश्रम, कोई पर्ची, कोई गंडा, कोई किताब, कोई कमाल कर दिया। भाई साधु संत कब आपस में लड़े? कौन सा साधु किस साधु की बुराई करता है तुम बता दो। साधु संतों ने एक दूसरे की जीवन में बुराई नहीं करी।
और तुम साधु संतों के नाम पर लोगों को अलग कर रहे हो तो साधु संतों का काम कर रहे हो या साधु संतों का काम तमाम कर रहे हो? कौन से साधु को मानते हो, कौन से संत को मानते हो, कौन से बाबा को मानते हो? एक बार समझ तो लो कि जब जिस बाबा ने बुराई नहीं कभी ज़िंदगी में किसी संत की की, तुम दूसरे संत की बुराई करते हो। मैंने देखा पंजाब के अंदर एक आदमी अपने आप को संत कहता है, गले में माला डाल के चलता है और कहता है मैं संत हूँ और बुराई बुद्ध की करता है। अरे भैया, तू जिसका संत है उसने कब बुद्ध की बुराई की? तेरे संत ने तो बुद्ध की बुराई की नहीं कभी, और तू तू अब बुद्ध की बुराई कर रहा है, तू अपने संत का कैसा चेला है भाई? तेरे तो चेला होने में शर्म आ रही है हमको। एक संत बता दो जिसने कभी दूसरे संत की बुराई की हो, और तुम बुराइयाँ कर रहे हो, तुम आपस में लड़वा रहे हो। पर तुम संत के चेले नहीं हो, तुम संत के शैतान हो जो संत को मारते हो। इस बात को समझ लो, नहीं तो प्रूव कर दो इस बात को कि कब संत अलग थे। संतों ने कब कहा कि हमारी बात को, दूसरे संत की बात को मानना और उसके खेमे में जाना और हमारी बात मानना। संत कोई संगठन थोड़ी चलाते थे, वो तो मस्त मौला मलंग हुआ करते थे, मिल गया खाने को ठीक है, नहीं तो चल दिए अपना उठा के। सबको एक ही बात बतानी है, सबको साथ रहना है, सबको प्यार से रहना है, चोरी नहीं करनी है, चकारी नहीं करनी है, झूठ नहीं बोलना है, हत्या नहीं करनी है, पाप नहीं करनी है, यही बातें बताते थे। यही बात तो बताते हैं सारे संत। ये चौथी क्लास से नीचे का ज्ञान है, इसमें पांचवी क्लास नहीं है। ये चौथी क्लास से नीचे का ज्ञान भी अगर आ जाता है तो अभी हमारा काम हो जाएगा। हमें पांचवी क्लास में पढ़ना ही नहीं है, हमें ज़रूरत ही नहीं है, हमें तो सिर्फ़ मानना है। सारा काम, सारा काम, सारा काम हमें संतों ने बताया, और ऐसे संतों ने बताया जो कभी क्लास में गए नहीं, जो कभी स्कूल में गए नहीं। बुद्ध कौन सी क्लास में गए, कौन सा सर्टिफिकेट है, कोई बता दे उन्हें कि पहली क्लास पास की, दूसरी पास की, तीसरी की, कोई पीएचडी से यूनिवर्सिटी लाए हो। और पूरे दुनिया के जगत गुरु हैं, पूरी दुनिया को पढ़ाते हैं। और लोग मोटी मोटी किताब और ऐसा मोटा मोटा लेक्चर अंग्रेज़ी में मारते हैं बुद्ध के नाम से। बुद्ध होते तो उन्हें खुद शर्म आ जाती कि मैं बता के क्या गया और ये बता क्या रहा है। अरे छोटी सी बात बताई है उन्होंने, संघं शरणं गच्छामि, और पता नहीं कहाँ कहाँ उसको लेके चले गए और कितने मठ बना दिए, कितने मठ बना दिए और कितने तरह के भिक्खु बना दिए और कितने तरह की ड्रेस बना दी और कितने तरह के विचार बना दिए। कोई अलग तरह का लेके आ गया, कोई अलग तरह का लेके आ गया। भाई कितने टुकड़े करोगे तुम और तुम काय के बुद्ध की फिलोसफी बताते हो। जो व्यक्ति ये कहता है कि संघं शरणं गच्छामि है, उसके संघ के पचास टुकड़े करोगे क्या? ये भारत के अंदर ही जो जितने मठ बना रखे हैं भिक्खु ने, वो अलग अलग संघ में चलते हैं और दावा ये करते हैं कि हम बुद्ध को जानते हैं। और भाई साहब आप उन्हें जरा छेड़ दो जरा बुद्ध के नाम से, आपके कपड़े फाड़ देंगे वो, कहेंगे हमें पढ़ा रहा है क्या, हमसे बात कर रहा है क्या, तू आया बड़ा वहाँ का नवाब बन गया है, हम भिक्खु हैं भिक्खु, हम बुद्ध के ये हैं, हम बुद्ध के वो हैं। और एक बात कह लो भाई, संगम शरणम गच्छामि मतलब संघ एक होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, इसको कुछ नहीं कहेंगे, जवाब भी नहीं देंगे, पूछ के देख लेना। जितने भी संगठन है सारे के सारे बाबा साहब को कहते हैं ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइज। भाई ऑर्गेनाइज का मतलब बता दो तुम, क्या होता है? अब वो इस बात से परेशान नहीं है कि ऑर्गेनाइज का मतलब क्या है क्या नहीं, इकट्ठा नहीं होना है। अब उन्होंने बात दूसरी पकड़ ली है। क्या बात पकड़ ली है?
भाई ये समण संघी ना पैसे बंद करवा रहे हैं, ये आरएसएस के आदमी हैं, ये बीजेपी के आदमी हैं, ये दुश्मन के आदमी हैं, ये पैसे बंद करवा रहे हैं। पर पैसे ही तो बंद करने के लिए कहा है, संगठन बंद करने के लिए थोड़ी कहा है हमने। हम ये थोड़ी करें कि संगठन बंद कर दो, हम तो ये करें इसको और बड़ा कर लो, सारे मिल जाओ और बड़ा कर लो। हम तो बढ़ा रहे हैं, तुम इकट्ठे हो जाओ तो और बड़ा हो जाएगा। हम तो तुम्हारी दुकान बढ़ा रहे हैं, तुम्हारा काम बढ़ा रहे हैं, तुम्हारे मेंबर बढ़ा रहे हैं, और हम तो कह रहे हैं पैसे देंगे तब जब इकट्ठे हो जाओगे तब। अब इसे प्रूव कर लो भाई कि ये बुरा है। हजार आदमियों से पूछ लो, अगर एक भी आदमी ये कहता हो कि इस बात में कोई दिक्कत है। भाई दुकान पे जाते हो तो दुकानदार को क्या कहते हो? पैसे देंगे तब, जो सामान मांगा है उसे दोगे जब। कोई बिना सामान लिए पैसे थोड़ी देता है। कोई दुकानदार पे आप जाओ और जाके उसको हजार का नोट फेंक के चले जाओ, दो हजार का नोट फेंक के चले जाओ, ले ले दो हजार रुपये ले और हमें सामान नहीं चाहिए। अरे ऐसा होता है क्या? जब तुमने दुकान खोल रखी है और तुम पैसे ले रहे हो तो भाई पैसे देंगे जब सामान दो। तुमने क्या प्रॉमिस किया था? तुमने क्या सामान देने के लिए कहा था? तुमने कहा था कि सारे अधिकार जितने भी हैं बाबा साहब लेके आए हैं, बाबा साहब का कारवां हम किसी भी हालत में पीछे नहीं जाने देंगे। हम अपनी स्पीच उठा के देख, देख लो भाई, सारी स्पीच उठा के देख लो। अगर तुमने एक बार भी ये कहा हो कि हम तुमसे पैसे भी लेंगे और बाबा साहब का कारवां पीछे पहुंचा देंगे जहां से आया था, तुमने प्रॉमिस किया था। तो बाबा साहब का कारवां आगे बढ़ना चाहिए था, वहीं रहना चाहिए था, पीछे चला गया। तो भाई पैसे क्यों दें? तो पैसे देंगे जब सामान दोगे जब, तो सामान दो हमें, सामान तो है नहीं तुम्हारी दुकान में कुछ भी, पैसे ले लेके भाग जाते हो तुम, तो ऐसी दुकान पर कौन जाएगा भाई? इसलिए उनको ये बात कहते बुरी लगती है। वो कहते हैं हमारा तो फ्री में आ रहा था पैसा बिना सामान दिए, ये समण संघ वाले कहाँ से आ गए, ये लोगों को जगा रहे हैं, पैसे देंगे तब सामान दोगे जब, पैसे देंगे तब इकट्ठे होके आओगे जब, पैसे देंगे जब, जब एकता हो जाएगी तब। ये अजीब सी बात है। इसका वो प्रचार करने लगे हैं, अच्छी बात है, काम चल रहा है। फिर भी उनको चौथी क्लास का जो कैडर है वो उनको बताना चाहिए कि भाई चौथी क्लास से पहले पहले की क्लास पढ़ के आए, और हम तो उतना ही जानते हैं, हमको ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं है, मगर हमको ये पता है कि अगर हमारे पचास आदमी मोहल्ले में एक साथ रहते हैं तो उस मोहल्ले से गर्म हवाएं भी बच के निकलती हैं। वो भी ये कहती हैं यहाँ लोग इकट्ठे हैं, यहाँ नहीं जाना, ये तुमको ठंडा कर देंगे। वो जो गर्म हवाएं हैं उनको भी ठंडा कर देते हैं पचास आदमी मिलके। इसलिए भाई गर्म हवाएं भी बसती हैं। कहते हैं जहां इकट्ठे रहते हैं वहां बलाएं नहीं आती। बलाएं का मतलब है बल, बल नहीं आता। बल नहीं आता मतलब कोई एक्स्ट्रा फोर्स, ताकत नहीं आती। यानी जहां लोग इकट्ठे रहते हैं उनका बल ज्यादा होता है तो वहां कोई बल प्रयोग नहीं करता, तो बलाएं नहीं आती वहां, तो बल नहीं आता वहां, तो मुसीबत नहीं आती वहां, तो कोई आदमी डंडा वंडा लेके प्रयोग करना चाहे तो नहीं कर सकता। इसलिए संगठन में शक्ति होती है, इसको कोई मना नहीं कर सकता। और ये हर बात हर व्यक्ति जानता है कि जैसे ही मोहल्ले के अंदर जैसे ही कहीं कोई झगड़े वगड़े बात होती है तो पूरा मोहल्ला एक साथ निकल के आ जाता है, झगड़ा खत्म। जैसे ही लोग आ जाते झगड़ा खत्म हो जाता है, कह रहे लोग आगे, लोग आगे, लोग आगे।
और समझ में नहीं आता तो उनको पढ़ाओ, सिखाओ कि जब भी कोई महिला, जब भी कोई लड़की, जब भी कोई लड़का, जब भी कोई बुढ़ा, जब भी कोई आदमी, जब भी कोई घर में रहने वाला अकेला व्यक्ति, उसके घर में अगर चोर चकार आ जाए, कुछ लुटेरे आ जाएँ और वो चीख मार दे, कह दे बचाओ बचाओ, और पाँच आदमी उधर से आवाज़ लगा दे, कौन है रे हम आ रहे हैं, कौन है रे हम आ रहे हैं, तो चोर का जिसका पेशाब दस दिन से नहीं आता वही निकल जाता है। सिर्फ़ आवाज़ सुन के संगठन में इतनी शक्ति होती है। इसलिए चोर जितने भी आते हैं वो चुपके चुपके आते हैं कि ये संगठित ना हो जाएँ, इकट्ठे ना हो जाएँ, क्योंकि उन्हें पता है कि इकट्ठे हो जाएँगे तो भागना पड़ेगा। इसलिए इकट्ठे होने के लिए, कहीं कोई बताने के लिए, कोई पीएचडी की डिग्री, कोई बुद्धिजीवी या उद्देश्य बताने के लिए कहीं कोई आवश्यकता नहीं है। जो लोग इकट्ठे हो जाते हैं दुनिया में, खुद उनसे पूछ लो कि भाई इकट्ठे हुए लोगों का कोई काम रुका आज तक? कोई काम ऐसा हुआ जो ना हुआ हो? इकट्ठा जो करते हैं, जो इकट्ठे रहते हैं, उनकी कोई मुसीबत नहीं आती उन पर, उनका कोई काम नहीं रुकता। बड़े से बड़े काम भी उनके हो जाते हैं। इसलिए मनुष्य जंगल में जाके नहीं रहता, वो किसी मोहल्ले में रहता है। वो कितना ही गरीब हो, कितना ही अनपढ़ हो, कितना ही बुद्धिहीन हो, बेवकूफ़ हो या पागल भी हो, पागल भी गाँव जंगल में नहीं घूमता, पागल भी शहर में घूमता गलियों में। लोग उसे पत्थर मारते, डंडे मारते, उसे भी पता है यहाँ रहूँगा तो देखा रोटी वोटी मिल जाएगी, सुरक्षा है, जंगल में तो कोई जानवर वानवर भेड़िया भेड़िया खा जाएगा। तो कितनी छोटी छोटी सी बातें हैं, और इतनी छोटी छोटी सी बातों के लिए कितने बड़ी बड़ी लोग फिलोसफी दे जाते हैं, उसका कोई फ़ायदा नहीं। तो फ़ायदा इस बात से है कि जो गणतंत्र दिवस मनाने जा रहे हो कल, उसका गण कहाँ है? भाई गणतंत्र दिवस मना रहे आ रहे हो, तिहत्तरवां है, तो बहत्तर वाले जो दिवस मना चुके हैं उनमें गण तो ढूंढ लो, गण कहाँ है? गण बना भी है हमारा नहीं भाई, गणतंत्र दिवस वही मना रहे हैं जिनका गण ऑलरेडी है, जो ऑलरेडी गण में है और संघ में है। हमारा नहीं बना आज तक भी। हमारे तो बहत्तर के बहत्तर गणतंत्र दिवस बेकार गए हैं, क्योंकि हम तो टुकड़ों में टूटे पड़े हैं। जो टुकड़ों में टूटा होता है, एकल होता है, वो गण नहीं होता। गण का मतलब है लोगों का समूह। तो गणतंत्र दिवस मनाना है तो गण तो बनाओ, अगर गण नहीं बनाओगे तो उसका दिवस क्यों मनाते हो? किस बात की शुभकामना, किस बात की मंगलकामना और किस बात का जश्न मनाते हो? खाली संविधान लागू होने से गण बन गया। अभी अगर संविधान लागू हुआ तो जो व्यवस्था थी तुरंत हो गई, वो तो करनी पड़ेगी, वो तो लोगों को बताना पड़ेगा, वो तो लोगों को इकट्ठा करना पड़ेगा, तो गण बनाना पड़ेगा। तो उम्मीद करो कि हम दो जो चौहत्तरवां मनाएँगे वो शायद हम गणतंत्र दिवस मना पाए। अगर हम सारे के सारे लोग मेहनत करें, हम सारे सारे लोग लगे और छोटे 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 गण बना के एक बहुत बड़ा गण समूह बना लें, फिर हम ये कह सकते हैं कि ये समण संघ का गण है, ये गण संघ है, ये समण गण संघ है।
तब गणतंत्र दिवस बन सकता है, तब आप संविधान की जय कर सकते हो, तब संविधान आपके लिए कुछ कर सकता है। और आप बिखरे हुए हो और खुशी इस बात की मनाओ कि हमारा गण है, तो ये तो ठीक ऐसे ही है कि घर में नहीं है दाने और अम्मा चली बनाने, उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। इसलिए मेहनत करके जैसे बाकी सब लोगों ने अपने गण बना रखे हैं और वो वास्तव में गणतंत्र मना रहे हैं और मजा ले रहे हैं, वैसे ही हमको गण बनाना चाहिए। इसमें जो सबसे ज्यादा परेशानी हमें आती है वो आती है जो हमारे 6743 जातियों के अलावा जो हमारे 29 लाख टुकड़े संगठनों में हैं, उनके लोगों को, वो बुद्धिजीवी लोग हैं, उनकी बुद्धि ज्यादा कामयाब है, वो बड़ी बड़ी भाषण देते हैं, बड़े बड़े स्पीच देते हैं, उनको बड़ी बड़ी शील्ड मिलती हैं, उन्होंने भाषण देने के नेतागिरी के कपड़े सिलवा रखे हैं, उन्होंने बाकायदा अपना एक डेकोरम बना रखा है। उनका फोन भी करोगे आप तो फोन पहले पीए उठाएगा, फिर कोई और उठाएगा और पीए आपको भगा देगा, कहेगा कौन सुधीर राज। मेरे साथ हुआ है 2006 में जो व्यक्ति मेरे साथ यहाँ बैठा था, अब उसके पीए से बात करनी पड़ती है, तो भाई मैं कहता हूँ भाई बात ही करा दे मेरी, और उसको बात बताते हैं तो उसको गणतंत्र समझ में नहीं आता, उसको पॉलिटिक्स समझ में आती है, और वो पॉलिटिक्स करेगा, हजारों लोग पॉलिटिक्स करें उनके साथ करेगा। ये समस्याएँ हैं, इन समस्याओं का समाधान वो नहीं ढूंढेंगे जो बीमारी है, समस्याओं का समाधान तो हमें ढूंढना पड़ेगा, क्योंकि बीमारी से हम परेशान हैं। इसलिए हमें उन्हें कहना पड़ेगा कि भाई इकट्ठे हो जाओ, और ये लोग पैसे और तुम, तुम्हारी दुकान में सामान कहाँ है, पहले सामान लाओ इकट्ठे होने का, इकट्ठे होने का सामान नहीं है तो भागो यहाँ से, और पैसे देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब। और इससे पहले कि वो इकट्ठे हों, हमको भी मेहनत करनी लेनी चाहिए। आज यहाँ लोग कम रह गए क्योंकि 300 का आंकड़ा छुआ है, 300 कुछ का छुआ है, वैसे आज 400 की उम्मीद थी क्योंकि गणतंत्र दिवस की वजह से। तो कल 26 जनवरी को बड़ा कार्यक्रम होगा, कल एनआरआई सारे आने वाले हैं, तो कल आज की कसर कल पूरी कर देना, कल 400 तो हो ही जाने चाहिए, क्योंकि गढ़ नहीं बनाओगे तो गणतंत्र दिवस कैसे मनाओगे, तो गढ़ तो बना लो भाई, छोटा ही बना लो तो थोड़ा सा अच्छा हो जाएगा। इसलिए जिद हमारी गढ़ बनाने की है, जिद हमारी जुड़ने की है, जिद हमारी जिंदा रहने की है, जिद हमारी लोगों को समझाने की है, और जिद हमारी लोगों को लगातार बताने की है कि गण बनाना है तो गणतंत्र दिवस तभी मनेगा, गण बनाना है तो हम जीवित रहेंगे। यही हमारा सिद्धांत था। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu.